एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि pant ki mohori में chain किस तरीके से लगाते हैं। काफ़ी कस्टमर pant ki mohori में chain लगवाना पसंद करते हैं। तो दोस्तों, pant ki mohori में chain लगाना कोई कठिन काम नहीं है, बिल्कुल आसान आसानी के साथ लगाई जा सकती है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम पैंट को बना लेंगे। बनाने के बाद ये जो हमारी mohori है उसको प्रेस से अच्छी तरीके से तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद हमारी जो है chain लगाई जाती है। अब दोस्तों, chain हमारी बैक साइड के पल्ले में लगती है। तो दोस्तों, बैक साइड के पल्ले को हम इस तरीके से नाप लेंगे। जितना हमारा पल्ला आ रहा है उतनी ही हम chain को कट कर लेंगे। वैसे दोस्तों, हमारी जो chain है, बैक पल्ला हमारा जितना आ रहा है उससे आधा इंच हम छोटी काटते हैं, लेकिन हम इसमें पूरी काटेंगे। हम आपको बताने के लिए पूरी काट कर दिखा रहे हैं, बाद में हम इसको कट कर देंगे। तो इस तरीके से हमने इसको कट कर लिया है। अब कट करने के बाद दोस्तों हम इस पल्ले को बिछाएंगे। दोस्तों, हमने ये जो प्रेस से टूटन बनाई हुई है, तो इस टूटन से जो हमारे ये chain के दांते हैं, दांतों को हम इस ऊपर निकालेंगे और जॉइंट से मिलाकर रखेंगे। अब हम इसमें सिलाई लगाएंगे। दोस्तों, ध्यान रहे कि जो हमारी chain है उसको हम खींचकर लगाएंगे। chain को हम बिल्कुल भी ढीला नहीं करेंगे। यदि हम chain को ढीला कर देंगे तो chain हमारी फलक जाएगी। तो दोस्तों, इस तरीके से हमने आधा इंच कट कर लिया है। हम जॉइंट से थोड़ा पहले ही रखते हैं chain को। तो इस तरीके से हमने इसको कच्चा कर लिया है। अब दोस्तों, हम इसको पक्का किस तरीके से करते हैं, चलिए वो भी देखते हैं। तो दोस्तों, ये जो हमारे दांते हैं, दांतों की जड़ से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से हम अच्छी तरीके से इसमें सिलाई लगा देंगे। यदि दोस्तों आप लोगों ने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, जिससे हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और दोस्तों, आप लोग हमेशा कमेंट करते हैं कि सर हमें इस वीडियो का link चाहिए या इस वीडियो का link चाहिए। तो दोस्तों, आप सबसे अच्छा काम ये है कि आपको जिस वीडियो का link चाहिए तो उस वीडियो का टाइटल आप डालें और पीछे LT Tailors ज़रूर लिखकर सर्च किया करें, आपको वीडियो मिल जाएगा। अब दोस्तों, इस तरीके से हमारी ये chain लग गई है। अब दोस्तों, हम mohori में कच्ची सिलाई लगा लेते हैं। इसके बाद हमारी जो है तुरपाई होगी।
यदि दोस्तों आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।